दोस्तो, Automobile Industry के अब देजी से Electric Vehicles की और शिफ्ट होने से Electric Vehicle सेक्टर में Skill Candidate की डिमान बड़े पैवाने बड़ रही है नीतियायो की एक रिपोर्ट के अकोर्डिंग साल 2030 तक एक करोड से भी जादा जोग Electric Vehicle सेक्टर में होने वाली है क्योंकि बताया जा रहा है कि इंडिया में आने वाले सालों में 40% Electric Buses, 70% तक Electric Car और 80% तक Electric Two Wheelers और Three Wheelers होने वाले हैं तो इससे आपको अंदाजा लग गया होगा कि Electronic Vehicle सेक्टर में कैरियर बनाना आपके लिए कितना अच्छा options हो सकता है नवश्कार मैं हूँ कमल शर्मा आपका होस दोस्त और बड़ा भाई और आप देख रहे हैं शमिन शाला आज के इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ Electric Vehicle सेक्टर के कुछ online courses के बारे में जो आपकी मदद कर सकते हैं इवी सेक्टर में केरियर बनाने के लिए तो बने रहे है वीडियो के अंतक मेरे साथ दोस्ता सबसे पहले बात करते हैं भारस सरकार के National Institute of Electronics and Information Technology यानी निलिट द्वारा कराय जाने वाले online courses के जिसका नाम EV Technology and Public Charging Station है यह 5 दिन का course है जिसे हर दिन एधंटे की online class करके कराया जाता है इसमें रजिस्टर करने के लिए आपने लिट की website को visit कर सकते हैं क्योंकि यह course इस साल 8 मई से लेकर 12 मई तक कराया जाने वाला है इसके बाद बात करते हैं Allison Online Education Platform की जो engineering के students को online education और diploma प्रोवाइड कराता है और आप इसके courses घर बैठे complete कर सकते हैं तो बात करते हैं Allison के पहले course Motors and Controls for Electric Vehicles के बारे में दोस्तों यह एक 6 से 10 घंटे का online course है जिसमें enroll करके आप EV की अच्छी skill सीख सकते हैं online course complete होने के बाद आपको online certificate मिल जाएगा जिसको आप website से download कर सकते हैं इसके बाद बात करते हैं Allison के दूसरे course Diploma in Engineering Fundamentals of Electric Vehicles की यह 15 से 20 घंटे का online course है यह 7 modules वाला एक online course है जिसमें enroll करके आप EV की अच्छी skill सीख सकते हैं online course complete होने के बाद आपको online certificate मिल जाएगा जिसको आप website से download कर सकते हैं Allison का ही एक और course है Diploma in Electric Vehicle Technology यह 20 से 30 घंटे का course आपको EV सेक्टर में अच्छी skill से देने में मदद करता है इस course में आपको automation, automation testing, automotive engineering आधी सिखाया जाता है इस online course को complete करने के बाद आपको इस website से certificate मिल जाएगा इसके बाद बात करते हैं EV के अगले course TVS Training and Services की दोस्तों यह 15 घंटे का online course है जिसको हर दिन एक घंटे class करनी होती है इस course को करने के लिए किसी भी खास योग्यता की ज़रुरत नहीं है इस course में आपको architecture of electric vehicles और designing calculation of EV आधी सिखाया जाता है 15 दिन के इस course को complete करने के बाद आपको इसकी website से certificate मिल जाता है आज के आखरी course है skill link के electric vehicle course की इसमें आपको introduction to hybrid electric vehicles, introduction to battery technology, introduction to control electric vehicle आधी कई courses कराये जाते हैं जो पूरी तरह से online courses है skill link पर यह course complete करने के बाद आपको इसमें online certificate भी दिया जाता है तो दोस्तों electric vehicle sector से जुड़े हुए इनमें से किसी भी course को करके आप इस sector में एक अच्छा carrier बना साथ इन सभी course का link आपको description box में दे दिया गया है इसके अलावा आप electric vehicle से जुड़ी jobs के लिए apply करने के लिए हमारे श्रमी जो पॉर्टल को भी visit कर सकते हैं जिस पर आप ITI diploma से जुड़ी सारी jobs देख सकते हैं इस पॉर्टल का link आपको नीचे description box में दे दिया गया है अगर आपको और यह जानकारी पसंद आई हो या आपको कोई doubt है तो आप हमें comment section में पता सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करें, share करें और channel को subscribe जरूर करें जिससे आपको बाकी notification मिलती है बस अब मैं आपसे विदा लेता हूँ मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक देखते रहे है श्रमिन शाला, नवश्कार श्रमिन जोब एफपर आप जैसे लाखोई हुआ जोब पा रहे हैं आज ही श्रमिन जोब एफपर जाएं और अपलाई करें अपनी पसंद दीदा जोब के लिए बल्कोल फ्रीमे